पिछले साल हमारे पास 84 लाख रुपे डोनेशन में है और सारे का सारा पैसा हमारे देश चाया है इसमें से 45 लाख रुपे हमारे क्लीनिक में खर्च हुए जिसमें हमने एक साल में लगबख 1000 जानवरों की मदद करी जिसमें rescues भी है, outpatient भी है, treat on street भी है, surgeries भी है, adoptions भी है और साथ ही साथ 29 जानवर तो यहां पे हमारे साथ permanent रहते हैं जिसमें गदे, गोडे, गाए, बेल, मुर्गे, कुत्ते, बकरे, भेड, सभी जानवर हैं और जो पैसा बचा वो हमारी अस्पताल की construction में use हुआ स्पिती की सरदियों में कुत्ते कुत्तों को ना खा जाएं इसके लिए हमने सरदी भर वहां पे 300 से 400 कुत्तों को रोज वहीं की 12 लोकल विमन की मदद से फीड किया जो एक और चीज पिछले एक साल में भी वो यह कि जो हमारे अस्पताल का सपना था वह जमीन से उठके आज पूरा साकार होता हुआ नजर आ रहा है इसके लिए जो जमीन है हमारी फैमली ने डोनेट करी जो आज तक खर्चा हुआ वह हुआ 68 लाख रुपी इसमें ते 30 लाख रुपे कंपणी ने हमें CSR फंड दिये जो अनॉनमस रहना चाहती है बाकी पैसा हमने आप लोगों से फंड रेज किया अभी इसकी चट डलनी बाकी है नलके लगने हैं स्विचेज लगने हैं फरच डलना है फिनिशिंग होनी है और काउस का एक रिकवरी एरिया भी यहां पर बनना है तो यह सब खतम होते होते लगबग इतने ही पैसे और लग जाएंगे हमने तीन डॉक्यमेंटरी बनाई बीसी और एस्ट्यूर्स को फीचर करके फंड रेजिन में मदद करी और हमारा अवेर ने इस कंटेंड यूट्यूब और फेस्बुक पे एक करोड दस लाख घंटे तक देखा गया हमारे साथ करीब पेंतालेस लोग इंप्लॉइड हैं ज इस तरह की चीज़ों का एक इको विलेज बना देंगे जहां वॉलेंटियर आके सस्टेनबली रह सकें पर पिछले कुछ समय समय इतने केस देख रहा हूं वही गाय बहल होते हैं या तो हमें अडॉप्ट करना पड़ता है या किसी गौशाला हम भेजते हैं जहां ठीक से र मेहने का पीने का इंतिजाम कर देगा फिर समय के साथ सातर इसको भी हम ड्यलप संटे रहेंगे इस से में करीब 600 जिल्ओं और 600 ऑं को चाइया दर-व्या हम हर साल वहां पे स्टेडिलाइजेशन करेंगे वहां पे मारा सप्लाइज पे खर्चा आएगा करीब डेल लाक रुपए उसके अलावा वहां जाना रहना खाना और स्टाफ सेलरी किसी भी नॉन प्रॉफिट काम में डोनर्स का बहुत बड़ा रोल होता है और डोनेट करना क कोई आसान काम नहीं आखिरकार आप किसी और पे अपने पैसे को सही से खर्च करने के लिए भरोसा चाहिए आप हमें सपोर्ट करते हैं किसी और यूँ कहना चाहता हूं। आप लोगों की जो हमें सपोर्ट मिली है ना उससे हम अपना जो करन्ट काम हैं इसको जारी रख सकते हैं पर अगर हमें आगे बढ़ना है हमें अस्पिताल को फिनिश करना है तो इस समय हमें corporate funds की आविशकता है तो अगर आप में से कोई हमें CSR funds दिलाने में help कर सकता है प्लीज हमें contact करिएगा